कैसे हो ट्रेडर्स, स्वागत है आपका Trading Masters चैनल पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है क्या quotex scam है, क्या quotex से आप पैसा बना सकते हो या नहीं बना सकते। ठीक है, इस पे ही हम बात करेंगे। लेकिन टॉपिक पे जाने से पहले अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो like share comment and subscribe कीजिए और अर्निंग से पहले अपने पैसे को लर्निंग पे इन्वेस्ट करिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हर किसी के माइंड में होती है कि क्या quotex में हम पैसे लगाएंगे तो वो पैसा चला तो नहीं जाएगा, स्कैम तो नहीं हो जाएगा। तो देखिए, ये चीज़ है ना एक स्टॉक मार्केट जैसी चीज़ है। मतलब स्टॉक मार्केट में आप पैसा लगाए, आप हार भी सकते हो जीत भी सकते हो, दोनों पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे भी सेम वैसा ही है, यहाँ पे भी आप हार भी सकते हो और जीत भी सकते हो। ठीक है, ये आप पे है कि आप कितना नॉलेज लेके आए हो, कैसे आप ट्रेडिंग कर रहे हो, तब आपको पता चलेगा कि आप हारोगे या जीतोगे। पहले आप नहीं बता सकते कि आप हारने वाले हो या जीतने वाले हो। इसके लिए आपको पहले तो प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से सीखना है, फिर देखना है। अब quotex scam है या नहीं है, तो देखिए quotex ऐसा ब्रोकर है जो बहुत छोटे टाइम में पॉपुलर हुआ है। ठीक है, quotex कुछ इतना पुराना ब्रोकर नहीं है, जैसे कि I Q option है, ओलिम्प ट्रेड है, ये सब बहुत पुराने ब्रोकर है। लेकिन quotex अभी 2019-20 में ही बहुत पॉपुलर हुआ है। ठीक है, तो अगर पॉपुलर हुआ है इतना और अगर स्कैम कर रहा होता तो मुझे नहीं लगता कि इतना पॉपुलर होता ही। ठीक है, मुझे पर्सनली लगता है। और जब आप सर्च भी मारोगे ना quotex scam, तो आपको बहुत कम वीडियोस देखने मिलेगी। ठीक है, quotex के स्कैम के बारे में बहुत कम। ठीक है, तो इसके लिए मैं मानता हूँ कि quotex scam तो नहीं है, और पर्सनली मेरे साथ तो नहीं किया अभी तक। ठीक है, कुछ लोगों के साथ हुआ भी हो, जैसे बता बताते हैं लोग कि मेरे साथ ये हो गया वो हो गया, शायद आपकी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, शायद आपने कुछ चीज़ गलत की हो, टर्म्स एंड कंडीशंस तोड़ा हो, तो शायद इसके लिए आपका मतलब कि ब्लॉक कर दिया हो अकाउंट यहाँ से, उसको स्कैम नहीं बोल सकते आप, ये आपकी मिस्टेक की वजह से हो सकता है। तो एक चीज़ को पूरी तरह से स्कैम बोलना गलत होगा जब तक आप खुद उसमें देख नहीं, इसमें आपकी मिस्टेक है, आपको देखना होगा क्यों लॉस हो रहा है, आपको देखना होगा इमोशंस क्यों आप पे हावी हो रहे हैं, आपको ये सब चेक करना होगा, ये ब्रोकर की मिस्टेक नहीं है। अब नेक्स्ट कि विड्रॉ मिलता है या नहीं, लेकिन उस पर जाने से पहले अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में। चलिए, अब पैसे मिलेगा या नहीं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन लोग पूछते हैं। मिलता है पैसा, विड्रॉ तो मिलेगा ही ना, अगर आप कमाओगे तो विड्रॉ मिलेगा। ठीक है, ऐसा होता नहीं कि विड्रॉ नहीं मिलता, सबको मिलता है। ठीक है, विड्रॉ आपको ज़रूर मिलेगा। और मैं बोलूँगा कि अगर फिर भी आपको शक होता है कि नहीं मेरे साथ स्कैम हो जाएगा, तो बड़ा अमाउंट का विड्रॉ मत मारो, हंड्रेड डॉलर का विड्रॉ मारो, टू हंड्रेड डॉलर, आठ हज़ार, दस हज़ार का विड्रॉ मारो, बड़े अमाउंट का विड्रॉ ही मत मारो।
बड़े अमाउंट का अगर आप विड्रॉ नहीं मारोगे तो चांसेस है आपके साथ स्कैम भी नहीं होगा और आपको पैसा भी मिल जाएगा, ठीक है। तो बड़े अमाउंट का विड्रॉ मत मारो अगर आपको लगता है तो, वैसे तो आप मार सकते हो, लेकिन अगर आपको लगता है कि स्कैम है, स्कैम हो सकता है आपके साथ, तो अगर आपको फिर भी ट्रस्ट नहीं है तो बड़ा अमाउंट का विड्रॉ मत मारो, छोटे अमाउंट का विड्रॉ मारो। अगर छोटे अमाउंट का भी विड्रॉ मारोगे तो चांसेस ज़्यादा है कि आप आराम से यहाँ पे पैसे बना लोगे। और कभी भी यहाँ पे आओ ना तो सोच के आओ, ठीक है, मनी मैनेजमेंट लेके आओ। फिर आप ब्रोकर को नहीं बोल सकते कि ब्रोकर ये कर रहा है, ब्रोकर मेरी कैंडल स्टिक बराबर नहीं चला रहा, ये सब चीज़ें नहीं। वो अगर फॉर एग्जांपल ब्रोकर मैनिपुलेट भी करता है तो वह आपकी अकेले की क्यों मैनिपुलेट करेगा, ठीक है, वो नहीं करेगा। ऐसे इंडिविजुअल अकाउंट में कोई ब्रोकर मैनिपुलेट नहीं करता कैंडल्स को। बहुत सारे लोग बोलते हैं मेरी कैंडल्स हिल जाती है, मतलब कि मेरी कैंडल्स अलग बनती है दूसरे से। तो देखिए चार्ट बहुत तरीके के होते हैं, आप अब आप कौन से चार्ट को फॉलो कर रहे हो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आप अगर ट्रेडिंग व्यू पे भी जाओगे तो चार पांच तरह के चार्ट आते हैं, ठीक है, उसमें से एक्यूरेट आपको ढूंढना पड़ेगा। तो चार्ट बहुत तरीके के होते हैं, तो आपको ये भी चीज़ देखनी है कि आप चार्ट कौन सा यूज़ कर रहे हो। और एक चीज़ याद रखो, आप ब्रोकर जिस ब्रोकर में ट्रेड कर रहे हो ना, उसका ही मतलब कि उसका ही चार्ट देख के ट्रेडिंग करो, तो ही ज़्यादा चांसेस है आप विन भी करोगे और अच्छा खासा पैसा भी कमाओगे। तो आज का टॉपिक इतना ही था, आशा करता हूँ आपको आपका जवाब मिल गया होगा। अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो मेरा टेलीग्राम लिंक और ईमेल डिस्क्रिप्शन में, Trading Masters का ऑफिशियल चैनल ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मेरे कोचिंग क्लास की प्राइस है वन फिफ्टी डॉलर, आप गूगल पे जाके लिख सकते हो one fifty dollar into I N R. आपकी मैं वन ऑन वन क्लास लूँगा जिसमें मैं सिर्फ आपको ही सिखाऊंगा, कोई और नहीं होगा। और अगर मेरे कोचिंग क्लास में आपको स्टूडेंट का रिजल्ट्स देखना है तो टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.